हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2024 की Love Tarot Reading। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि February मंथ में क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, फाइनली February मंथ में क्या होगा, कैसे छोटी-छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप February मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर सकते हैं, क्या आपके Partner के हार्ट कन्फेशंस हैं, यानी कि मन ही मन सीक्रेटली वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या आपको कहना चाहते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं February 2024 की Love Tarot Reading। चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि February 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। Normally every month I take out 3 set of cards for you, लेकिन ये February मंथ है, वैलेंटाइन का मंथ है, तो कुछ तो स्पेशल होना चाहिए और इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए 4 सेट ऑफ कार्ड्स निकाले हैं। फोर्थ सेट ऑफ कार्ड में हम देखेंगे कि आपके Partner के क्या हार्ट कन्फेशंस हैं, क्या सीक्रेट मैसेजेस वो आपको देना चाहते हैं। बाकी के 3 सेट ऑफ कार्ड्स में आपकी एनर्जीज, आपके Partner की एनर्जीज और February मंथ में क्या हो रहा है उसको देखेंगे। तो आपसे शुरू करते हैं कैंसेरियंस, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है थ्री ऑफ सोर्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कुछ टाइम से या February स्टार्टिंग में एक हर्ट, एक तकलीफ़ किसी भी लेवल पे आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, सब कैंसेरियंस के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा, लेकिन कहीं फिर से मैं कहूँगी कुछ चीज़ें आपको हर्ट कर रही हैं, कुछ चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं। और डीपर लेवल के लिए पैसिफाई का कार्ड कहता है कि मन ही मन किसी तरीके से आप अपने मूड को, अपनी एनर्जीज़ को ठीक करने के लिए एफर्ट कर रहे हैं। कैसे अपने मन को शांत करें, कैसे अपने आप को बेटर फील कराएं, उसके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जिस भी वजह से एक हर्ट आप महसूस कर रहे हैं, यानी कि अगर आपके और आपके Partner में कुछ इश्यूज मसले हैं तो कैसे उनको ठीक करें या फिर उन इश्यूज को पैसिफाई करें और चीज़ों को बेटर करें, उस पर फोकस कर रहे हैं। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। फिर से क्लियर कर दूं, कुछ के लिए हो सकता है कि अपने आप को पैसिफाई कर रहे हैं, अपनी जो एक हर्ट आप महसूस कर रहे हैं उसको ठीक करना चाह रहे हैं, हील करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है Relationship में इश्यूज हैं तो उनको पैसिफाई करना चाह रहे हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी यहाँ पे एडवाइस का कार्ड कहता है या तो आप किसी से एडवाइस ले रहे हैं या फिर यू नो किसी को एडवाइस दे रहे हैं। और यहाँ पे एडवाइस के ऊपर टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कुछ कैंसेरियंस हो सकता है कि अपनी फैमिली से एडवाइस ले रहे हैं या फिर आपकी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट या इंटरफेरेंस रह रही है और कहीं वो आपको एडवाइस दे रहे हैं। यहाँ पर कुछ कैंसेरियंस के Partner की भी फैमिली की इंटरफेरेंस इन्वॉल्वमेंट हो सकती है। तो फिर से कहूँगी, या तो कैंसेरियंस आपकी फैमिली की इन्वॉल्वमेंट इंटरफेरेंस है या आपके Partner की फैमिली की इन्वॉल्वमेंट और इंटरफेरेंस है। और हो सकता है कि कुछ कैंसेरियंस के लिए इसी वजह से भी Relationship में इश्यूज मसले हो रहे हैं और अगर फैमिली की का रीज़न नहीं है तो सोसाइटी या फिर एक कंजर्वेटिव थिंकिंग रीज़न रह सकता है। और तीसरा रीज़न रहता हुआ दिख रहा है कि कैंसेरियंस आप या आपके Partner स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं और आप दोनों में से कोई एक उतना रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं या फिर you know अभी और ज़्यादा टाइम इसी चीज़ के लिए चाह रहे हैं। एंड जैसे कि अभी हमने देखा इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में चल रहे हैं या फिर आप किसी चीज़ को लेकर हर्ट महसूस कर रहे हैं, खुद को पैसिफाई कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पे can't stop thinking of you का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner के बारे में सोचे बगैर रह नहीं पा रहे हैं, आप अपने Partner के अलावा किसी और चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। फिर से रीड कर देती हूँ, can't stop thinking of you, तो खुद को नहीं रोक पा रहे हैं उनके बारे में सोचने से। आपको बार-बार उनके थॉट्स आ रहे हैं, बार-बार उनका ख्याल आ रहा है और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी टेन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक प्रेशर, एक you know burden आप महसूस कर रहे हैं। और कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है कि पीछे आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ली हुई थी, बहुत सारी चीज़ें आप अपने Relationship के लिए, Partner के लिए कर रहे थे और कहीं February एंड में आपको ऐसे लग सकता है आप थोड़ा सा ना अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को या फिर जो भी आप कर रहे थे उसको कम करना है, थोड़ा सा अपने आप को लाइट करना है। और अब देखते हैं कैंसेरियंस के आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो सबसे पहले आपके Partner के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि काफ़ी एक इन एंड आउट वाली एनर्जीज कुछ टाइम से February स्टार्टिंग में या February मंथ में आपके Partner की रहती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट देखिए पूरे ही February मंथ के लिए ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं कि कभी वो बहुत ही एक कमिटेड वाली एनर्जीज में है जहाँ पे Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। कभी आपको ऐसे लगेगा कि पता नहीं इनके मन में क्या है, ये बहुत ज़्यादा इन एंड आउट हो रहे हैं। और ख़ासकर February स्टार्टिंग के लिए फिर से कहूँगी एक इन एंड आउट वाली एनर्जीज रह रही हैं। चीज़ों को लेकर इम्पल्सिव हो सकते हैं, उनका कम्युनिकेशन काफ़ी ब्लंट और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है। और कहीं you know उनकी तरफ से आपको ऐसे लग सकता है कि बस क्लियर हैं और क्लैरिटी के साथ बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन रियलिटी में देखें तो उतने क्लियर नहीं हैं और हो सकता है कि क्लैरिटी लाने के लिए एक एफर्ट कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए एक्टिंग कोल्ड का कार्ड इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि बहुत एक कोल्ड वाइब, बहुत एक कोल्ड सी एनर्जीज उनकी रह सकती हैं, जहाँ पे उनकी तरफ से एक वार्मथ आप अपने लिए मिसिंग महसूस कर सकते हैं। यानी कि इतने इमोशंस या फिर सेंटिमेंट्स उनकी तरफ से आपको लगेगा कि नहीं है Relationship के लिए, आपके लिए थोड़ा सा कोल्ड वो एक्ट कर रहे हैं।
थोड़ा सा कोल्ड उनकी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड मिड February के लिए नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक पॉज लेते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए हमने देखा February स्टार्टिंग में बहुत एक इन एंड आउट वाली एनर्जीज हैं और वहीं कहीं मिड February के लिए रुकते हुए दिख रहे हैं। शायद Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं या फिर कुछ इश्यूज हैं उनको सॉल्व करना चाहते हैं, लेकिन बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होकर चलना चाहते हैं। किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके का रिस्क वो नहीं लेना चाह रहे हैं। एंड फिर से मैं कहूँगी कुछ चीज़ों को लेकर एक ज़िद वाली एनर्जीज़ भी उनकी रह सकती हैं, थोड़े से स्टबन भी होते हुए दिख रहे हैं और इसके लिए सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन नाइट ऑफ पेंटिकल्स के नीचे कंफ्यूज्ड का कार्ड कहता है किसी चीज़ को लेकर काफ़ी कंफ्यूज हो रहे हैं। अब ये भी सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफर करेगा। जो भी हो, कहीं एंड February के लिए knight of cups and intuitive insights के कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं। आपके Partner एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि इतने प्रैक्टिकल रियलिस्टिक चीज़ों को लेकर नहीं हो रहे हैं, या फिर एक कॉन्क्रीट स्टेप्स उनकी तरफ से मिसिंग रह सकते हैं जहाँ पे वो बातें कर रहे हैं और इनफैक्ट बहुत अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी रोमांटिक लविंग बातें कर रहे हैं, लेकिन कहीं उस तरीके से उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं और कहीं एक ख्वाबों की दुनिया में रहते हुए दिख रहे हैं। एक जैसे बोलते हैं ना हम ख्याली पुलाव बनाते हुए दिख रहे हैं। काफ़ी एंड February में इमोशनल भी चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं, सेंटिमेंटल और थोड़े सेंसिटिव भी चीज़ों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की February मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए February स्टार्टिंग के लिए लवर्स का कार्ड कहता है कि जो भी आप दोनों की एनर्जीज हों, कहीं आप दोनों ही एक बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड एक दूसरे के साथ शेयर करते हुए दिख रहे हैं। कहीं आप लोगों को ऐसा लग सकता है कि आप लोग सोलमेट्स हैं, Twin flame हैं, कोई तो पास्ट लाइफ कनेक्शन है। और फिर से मैं कहूँगी कि बहुत आप दोनों के बीच में एक पैशनेट एनर्जीज रह रही हैं। मन ही मन के लिए घोस्टिंग का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल के लिए फिर से कहूँगी कि बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं, लेकिन अगर डीपर लेवल की बात करें तो आप दोनों ही कुछ चीज़ों से एस्केप करना चाह रहे हैं, कुछ चीज़ों को अवॉइड करना चाह रहे हैं, किसी चीज़ से भागना चाह रहे हैं। और ये फिर से सब कैंसेरियंस और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। मिड February के लिए I want more moments with you, तो आप दोनों ही एक दूसरे के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, ज़्यादा इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा बातचीत करना चाह रहे हैं और ये मन मन ही मन की एनर्जीज रह रही हैं। सरफेस लेवल के लिए आप उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं या फिर एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है, या ये भी हो सकता है कि आप लोगों के बीच में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रह रहा है, आप लोगों के गोल्स अलाइन नहीं हैं, आप लोगों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, इसलिए सरफेस लेवल के लिए फिर से कहूँगी कहीं एक डिस्टेंस किसी लेवल पे आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही कि ब्रेकअप हो रहा है या you know आप लोग एक दूसरे से दूर हो रहे हैं, इक्का दुक्का लोगों के लिए हो सकता है, बट ओवरऑल के लिए फिर से कहूँगी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, ऐसी एनर्जी ज़्यादा रह रही हैं। आप दोनों में से कोई एक थोड़े से you know controlling हो सकते हैं या फिर उनको ऐसा लग सकता है कि मेरे हिसाब से चलो, मेरे तरीके से चलो। और जो भी सरफेस लेवल के लिए हो रहा है, फिर से देखिए मन ही मन आप दोनों ही एक दूसरे के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं, ज़्यादा इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा बातचीत करना चाह रहे हैं। एंड एंड फेब्रवरी के लिए the devil two of phones के कार्ड्स कहते हैं कि एक प्रेशर, एक स्ट्रेस आप लोग महसूस कर सकते हैं। अब देखिए Relationship में ना ये चलता रहता है, तो अब इस कार्ड को सुन के या देख के परेशान नहीं होना है। वैसे भी डेविल कहीं रिलेशनशिप्स में पॉजिटिव कार्ड भी माना जाता है, क्योंकि डेविल कहीं एक ऑब्सेसिव एनर्जीज की बात करता है, बहुत एक पॉजिटिव एनर्जीज की भी बात करता है। और जेलेसी अगर पॉजिटिव तरीके से हो तो Relationship में पॉजिटिव ही मानी जाती है, क्योंकि देखिए अगर जेलेसी नहीं है, जेलेसी फिर से मैं कहूँगी पॉजिटिव सेंस में नहीं है, तो Relationship ना बड़ा जैसे बोलते हैं ठंडा सा हो जाता है, उसमें फायर नहीं है, उसमें एनर्जी मिसिंग रहती है। और जेलेसी फिर से in a positive sense is good. तो यहाँ पर इस चीज़ का ख्याल रखें कि जो भी एक पॉजिटिव ऑब्सेसिव से एनर्जीज़ हैं या फिर जेलस वाली एनर्जीज़ हैं वो नेगेटिव डायरेक्शन में ना जाएं। टू फोन्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक Relationship के अलावा किसी और चीज़ को भी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। अब ये भी सब कैंसेरियंस और उनके Partner के लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए हो सकता है अपने प्रोफेशनल फ्रेंड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं या फिर you know अपनी फैमिली को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, या फिर कोई फ्रेंड है, कोई कुलीग है, कोई भी है उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं और इसलिए आप दोनों में से दूसरा जन परेशान हो रहा है। और इक्का दुक्का कैंसेरियंस या फिर कुछ कैंसेरियंस के लिए ये भी हो सकता है कि थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट है, क्योंकि देखिए टू फोन्स के ऊपर डेविल का कार्ड है और डेविल कहीं लस्ट वाली एनर्जीज की भी बात करता है। तो यस, आप दोनों के बीच में एक फिजिकल इंटीमेसी रह सकती है या फिर आप दोनों चाह रहे हैं बहुत ज़बरदस्त एक फिजिकल अट्रैक्शन आप दोनों महसूस कर रहे हैं एक दूसरे के लिए, या फिर फिजिकल कनेक्ट चाह रहे हैं। और फिर से देखिए कोई तीसरा भी हो सकता है। और यहाँ पर डेविल और टू फोन्स का कार्ड कुछ कैंसेरियंस और उनके Partner के लिए कहता है कि थर्ड पार्टी वाला या फिर रोमांटिक ट्रायंगल रह रहा है। अब ज़रूरी नहीं है कि आपकी तरफ से है तो आप बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज किसी और के लिए महसूस कर रहे हैं, आपके Partner महसूस कर रहे हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, जो तीसरा इंसान आता है वो इतना ज़्यादा एक लविंग केयरिंग एनर्जीज शो करता है कि Relationship में Partner के साथ इश्यूज मसले हो जाते हैं। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। तो इन्हीं चीज़ों का अगर ख्याल रखेंगे तो जनवरी एंड में, सॉरी February एंड में जो इश्यूज मसले हो सकते हैं उसको अवॉइड करेंगे।
अब आपके Partner के मैसेजेस रीड कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला मैसेज है be still in the unknown for now. तो अभी कुछ चीज़ों को लेकर वो श्योर नहीं है, हंड्रेड परसेंट नहीं है, और उनके लिए हमने नाइट ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स में देखा भी कि वो बहुत श्योर होकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, किसी भी तरीके का रिस्क चांस नहीं लेना चाह रहे हैं, और यही कहीं वो सीक्रेटली आपको कन्वे भी करना चाह रहे हैं। यहाँ पे नो का कार्ड है और यहाँ पे नो का मतलब ये नहीं है कि वो आपको ना कह रहे हैं। कोई भी चीज़ अगर आप उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कभी-कभी होता है ना हमें लगता है Partner हमारा ये पॉइंट समझें, तो वो उस चीज़ के लिए ना कहते हुए दिख रहे हैं कि भाई मुझे नहीं समझ में आ रहा है और मैं नहीं अंडरस्टैंड कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से, या फिर मैं कहूँगी जो आप उनसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसके लिए वो नो कह रहे हैं। I am not ready का कार्ड अगेन इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि जो भी आपकी एक्सपेक्टेशन है, फॉर एग्जांपल अगर आप कमिटमेंट चाह रहे हैं तो आपके Partner उसके लिए रेडी नहीं है, और अगर आप कमिटमेंट नहीं चाह रहे हैं तो इसके लिए भी आपके Partner रेडी नहीं हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कैंसेरियंस, अगर आप कमिटमेंट चाह रहे हैं तो आपके Partner नहीं चाह रहे हैं, और अगर आप नहीं कमिटमेंट चाह रहे हैं तो आपके Partner चाह रहे हैं। तो फिर से जो आप चाह रहे हैं उसके लिए आपके Partner उस तरीके से रेडी नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए February 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।